दूभी जो हमारे आज परोश में अगल वगल में घास के रूप में पाया जाता है और साइध ही कोई वैक्ती होंगे जो इसे नहीं जानते होंगे इसे दुर्बा भी कहते हैं, दूभ घास भी कहते हैं अलग अलग सहरों में अलग नामों से भी से जाना जाता होगा इसके कुछ बेनिफिट हैं जो बहुत सारे लोग जानते भी हैं और इसका फाइदा भी उठाते हैं लेकिन आज मैं दूभी के कुछ ऐसे बेनिफिट और फाइदे के बारे में बता रही हूँ जो बहुत कम लोग जानते होंगे और बहुत बड़े गंभीर बिमारी में गंभीर समस्याओं में ये दूभी हमारे लिए एक नाम बान सावित होने वाला है जैसे अगर आपके लीभर में किसी भी परकार का इंफेक्शन हो गया है जॉन्डिस की समस्या है जलोदर की समस्या हो रही है या आपके यूरीन में इंफेक्शन है पेशाब रुक रुक के आ रहा है या आपके आंत में सूजन है ऐसी कोई भी समस्या है या भ्यांकर ऐसी डीटी से परिशान रहते हैं अलसर है आपको उन सभी बैक्टिक को ये एक दूभी से उनको बहुत ही ज्यादा फाइदा मिलने वाला है आज उसका कुछ प्रियोग विधी मैं बता रहे हूँ जिसे करने से इन सभी बिमारियों में आपको अच्छा रहत मिलेगा अगर आपको लिभर में किसी भी परकार का इन्फेक्शन या सुजन है तो उस इस्थिती में आपको दूभी ले आना है उसको पीस के और 20 से 25 एमेल इसका रस निकाल लेना है और उसमें ताजा पानी 50 एमेल मिला देना है और सुबह शाम खाली पेट में इसको जो है और जलोदर जैसे गंभीर समस्या में प्रिशान है तो उसमें भी अगर आप दूभी का रस और पानी लेते हैं लेकिन उसमें चार से पाच वार लेना है दिन में तो दो से तीन दिन में ही देखिएगा जो आपके पेट का सुजन कम होना इस्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद अगर गर्मियों के महिना में इका एक नाक से बलड गिरने लगता है जिसे हम नक्सिर भी कहते हैं और उस समय अगर आपके पास कोई भी मेडिसीन या कोई शुद्धा नहीं है तो आप दूभी को पीसके और उसका रस निकाल लें और नाक में डाल दें तत्काल ही दूभी का रस डालते ही देखिएगा जो तत्काल ही बलड आना बंद हो जाएगा महिलाओं में इकाय के बलीडिंग स्टार्ट हो जाती है तो उस समय भी आप दूभी को पीसके और 15-20 अमेल दूभी का रस और पॉनी 50 अमेल मिलाके अगर देते हैं तो उनका बलीडिंग में तत्काल ही जो हैसो सुधार देखने को मिलेगा अर्भ पात किनी को बार-बार हो रहा है उनके लिए भी ये दूभी बहुत ही बड़ा कारगर उपाय है जिनको इजड़न की समस्या है उनको रेगुलर 2-3 महीना 15-20 अमेल दूभी का रस और 50 अमेल पॉनी रेगुलर सुभा स्राम लेते हैं तो उनको गर पात जैसी समस्या से फुटकारा मिल जाएगा तो इस तरह से आपके अगल बगल जो घास के रूप में दूभी है उससे आप हैदा ले सकते हैं इसमें ध्यान देने वाली एक ही बात है जो दूभी जहां से भील है उहां पर ज्यादा गंदगी नहीं हो इसलिए कि ये अगल बगल में अगर गंदगी है उसका प्रभाब खीच लेता है तो दूभी साप जगा से उखाड़ें और तब उसका प्रियोग करें